powermill 2020 के अंदर powermill programming के हवाले से आज का हमारा लेक्चर जो है ये corner finishing के हवाले से है। हम powermill के अंदर corner finishing कब इस्तेमाल करते हैं और इसके साथ साथ इसका बिहेवियर क्या है, ये सब हम आज के लेक्चर के अंदर सीखने जा रहे हैं। मैंने powermill के अंदर सबसे पहले रफिंग का प्रोग्राम बनाया, उसके बाद मैंने finishing के दो प्रोग्राम बनाए और सबसे आखिर पर मैंने corner finishing का प्रोग्राम बनाया। मुझे corner finishing की ज़रूरत क्यों पेश आई, मैं आपको इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। तो इसके बारे में डिटेल से बताने के लिए मुझे सबसे पहले इसकी simulation करके दिखाना होगी ताकि हम विजुलाइज़ करके देख सकें कि इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई। तो मैं सबसे पहले अपना जो रफिंग का प्रोग्राम है इसको ऑन करके simulate from start, view mill on, और इसके बाद मैं इस वाले प्रोग्राम को हाइड कर देता हूं ताकि हमें देखने में आसानी हो। स्पीड कंट्रोल फुल रखकर मैं इसको प्ले कर देता हूं। तो ये हमारा रफिंग का प्रोग्राम जो है ये मुकम्मल हुआ। अब हम इसके बाद प्रोग्राम नंबर टू, जिसके अंदर मैंने थ्री डी ऑफसेट finishing के ज़रिए इन पॉकेट्स की finishing करवाई है, इसको मैं प्ले करता हूँ। अब इसके बाद तीसरा toolpath रास्टर finishing का मैंने इस्तेमाल किया और इसके साथ मैंने ये जो प्रोफाइल है अपनी इस वर्क पीस की उसको क्लियर किया। मैं प्ले करता हूँ इसको, तो ये देखिए हमारे पीस की प्रोग्रामिंग के थ्रू मशीनिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं रिमेनिंग मटेरियल की ऑप्शन को ऑन करूँगा तो इसमें देखिए कि हमारे पास जो पिंक एरिया है ये आपको नज़र आ रहा है। इस पिंक एरिया के अंदर हमारी मशीनिंग जो है ये बाकी बच चुकी है। तो अब ये चूँकि कॉर्नर्स के अंदर है तो इसको हम corner finishing के थ्रू ही रिमूव करेंगे। अब corner finishing के थ्रू हम इसको रिमूव कैसे कर सकते हैं, इसके लिए मैंने corner finishing का एक toolpath बनाया है। मैं ये जो डिस्प्ले रिमेनिंग मटेरियल का है इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। अब हम चौथा प्रोग्राम जो मैंने corner finishing के हवाले से बनाया था मैं इसको प्ले करता हूँ। अब मैं रिमेनिंग मटेरियल के ऑप्शन को ऑन करता हूँ तो ये देखिए कि हमारा वो जो पिंक एरिया था वो अब ख़त्म हो चुका है, यानी वहाँ से मटेरियल जो है वो रिमूव हो चुका है। अब याद रहे कि मैंने थ्री डी ऑफसेट finishing और इसके बाद रास्टर finishing के लिए जो टूल यूज़ किया वो बॉल नोज़ एट का था और यहाँ पर ये जो फिलेट radius है ये सिक्स एम एम का था। मैं व्यू मिल एग्जिट कर देता हूँ।
ये जो radius है ये सिक्स एम एम का था। अब इसको चेक करने के लिए होम के अंदर जाएंगे और मेजर की ऑप्शन को चूज़ करके थ्री पॉइंट आर की ऑप्शन को चूज़ करके यहाँ से आप तीन पॉइंट चूज़ करें तो ये आपको बता देगा 5.9, थोड़ा सा इसमें सिलेक्शन में एरर था इसलिए उसने 5.9 किया। तो बहरहाल हमें पता लगा कि ये जो radius है ये सिक्स एम एम का है, तो यानी हम डायामीटर सिक्स एम एम का है radius थ्री का, यानी अगर हम यहाँ पर बॉल नोज सिक्स चलाएंगे तो हमें तब ये radius जो है वो मिलेगा। तो उसके लिए मैंने बॉल नोज सिक्स का जो है वो टूल सेलेक्ट किया और उसके थ्रू मैंने corner finishing के प्रोग्राम को रन किया, तो हमने यहाँ पर अपने मटेरियल को ख़त्म कर दिया। अब corner finishing का प्रोग्राम बनाना कैसे है, तो चलते हैं उस तरफ। ये जो पहले से मैंने toolpath बनाया है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ और आएंगे toolpaths के अंदर और यहाँ से finishing के अंदर आकर corner finishing की ऑप्शन को सिलेक्ट करके ओके कर देंगे। यहाँ पर याद रखे रखिए कि आपने जो हमारे पास वर्क प्लेन है वो एक्टिव सेलेक्ट किया हो। टूल की ऑप्शन के अंदर आकर अब हम बॉल नोज सिक्स, यानी अगर हम टूल की इंफॉर्मेशन में देखें तो यहाँ पर डायामीटर जो है वो सिक्स का नज़र आ रहा है। मैंने बॉल नोज सिक्स जो है वो create किया है। मशीन टूल लिमिट, हमने लिमिट सेंटर, इसके बाद corner finishing के अंदर यहाँ पर आप देखिए कि आउटपुट की ऑप्शन जो है वो बोथ, यानी इसमें शैलो और स्टीप दो ऑप्शन हैं। आप शैलो एरिया के ऊपर चलाना चाहते हैं तो आप शैलो चूज़ करिए, स्टीप के ऊपर चलाना चाहते हैं तो स्टीप करिए। रिकमेंडेड यही है कि आप यहाँ पर हमेशा बोथ के ऑप्शन को चूज़ करें। स्ट्रेटजी है अलॉन्ग स्टिच, ये मैं हमेशा आपको सजेस्ट करूँगा कि आप हमेशा powermill को ये इख्तियार दें कि वो ऑटोमेटिकली ये डिसाइड करें कि उसने अलॉन्ग the path चलानी है ये या स्टिच के थ्रू हमारा प्रोग्राम बनाना है। Threshold angle 30 degree, cusp 0.1, up hill cutting को आप अनचेक रहने दें, टॉलरेंस 0.03, डायरेक्शन जो है आप इसमें एनी करेंगे, थिकनेस ज़ीरो रहेगी। कॉर्नर डिटेक्शन, अब इसके अंदर हमें वो जो बॉल नोज जो हमने corner finishing से पहले चलाया था यानी बॉल नोज एट, आप उसको सिलेक्ट करेंगे। मैंने बॉल नोज एट चलाया था तो मैं इसलिए इसको सिलेक्ट करूँगा। ओवरलैप, ये ओवरलैप तब होता है कि जब आपकी लाइनें बने और आपको लगे कि toolpath की लाइनें कम हैं तो आप उन toolpaths की लाइनों को बढ़ाना चाहते हैं तो ओवरलैप की ऑप्शन को इस्तेमाल करेंगे। डिटेक्शन लिमिट 165 मैक्सिमम यही है, इसको एज इट इज़ रहने दें। अब हम कैलकुलेट के ऊपर क्लिक करेंगे।
तो ये देखिए कॉर्नर्स के अलोंग हमारा toolpath जो है वो जनरेट हो चुका है। अब ये देखें, ये जस्ट तीन लाइंस हैं। अब हम इसको बढ़ाना चाहते हैं तो एडिट के अंदर आएंगे और ओवरलैप के अंदर आप वैल्यू वन करेंगे और इसको कैलकुलेट करेंगे। तो ये देखिए नंबर ऑफ़ लाइंस यानी नंबर ऑफ़ ऑफसेट इंक्रीज़ हो चुके हैं। अगर आप और इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो ओवरलैप की वैल्यू को आप बढ़ा दें। क्लोज़ करते हैं तो ये देखिए कितनी आसानी के साथ हमने corner finishing का toolpath जनरेट कर लिया। अब हम इसकी simulation करते हैं। ये देखिए ये हमारा कॉर्नर्स के अलोंग toolpath बन रहा है। तो याद रहे कि जब हम किसी बड़े डाई के टूल के साथ अपना प्रोग्राम जनरेट करें और उसके बाद हम उस स्पेसिफिक कॉर्नर्स के ऊपर मटेरियल को रिमूव करना चाहें, देन हम इस toolpath को इस्तेमाल करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।